इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे question no.1 का third part of exercise 5.1 from 10th class NCERT. जैसे कि मैंने इसके previous parts में भी आपको बताया कि हमारे पास इसमें total question no.1 में total 4 parts हैं और 4 parts में हमें कुछ इस तरह की situations दी हुई हैं और हमें situation को समझ के बताना है कि जो list of numbers हमें मिलेंगे क्या वो list of number AP form करेंगे या नहीं करेंगे हमें यह बताना है with reason. So, let's start this question. In which of the following situation does the list of numbers involved make an arithmetic progression and why? Alright. So, students, इस बार की जो situation है हमारे सामने वो क्या है? वो देख लेते हैं. The cost of digging a well after every meter of digging when it's cost rupees 150 for the first meter. Alright. And rises by 50 for each subsequent meter. Okay. तो क्या मतलब है इस question का? देखें, इस question का basic मतलब यह है कि इसको आप अपने real life से भी connect कर सकते हैं. Suppose आप एक village में हैं और वहाँ पर आपको एक well बनवाना है. Okay. कुआँ बनवाना है. तो आप obviously किसे labor को बलाएंगे. तो जब आपने labor को बलाया और उसको समझाया कि भीया आपने यह जमीन का तुकड़ा है और इस जमीन पे आपने well बनाना है. ठीक है कुआँ बनाना है. तो कहएगा हम इसकी खुदाई करेंगे. Obviously. तो जैसी वो मिट्टी को खोदना शुरू करेगा तो उसके situation यह दे दी कि सर ऐसा है कि अगर आप सिरफ इसे 1 मीटर तक खुदवाओगे. ठीक है ना? Then I will charge only 150 रुपीज. लेकिन अगर आपने 1 मीटर से ज़ादा और खुदवाओगे करवाओगे तो उसमें पर मीटर के हिसाब से मैं 50 रुपीज और लेता जाऊंगा. तो for example अगर आपने 2 मीटर कर दिया तो 50 उसके भी देने पड़ेंगे और कर दिया तो 150 प्लस दिस प्लस दिस तो टोटल कॉस्ट कितनी देनी पड़ेगी उस इसाब से आप उसको calculate करके दे देंगे. तो चलिए देखते हैं कि यह situation हमारे लिए AP फॉर्म करेगी या नहीं करेगी. So, let's start. यहाँ आप लिख सकते हैं solve. So, you can say let an be the price of digging. So, अगर आप 1 मीटर की बात करें तो यानि कि first term आपको मिल जाएगी और first term मतलब 150 रुपीज यह आपको pay करना है. जब आप इसे 2 मीटर की खुदाई कराएंगे उसको 2 मीटर डिक कर देंगे that is 150 plus 50 क्योंकि first meter के लिए 150 पे करेंगे आप और second के लिए कितना करना है 50 रुपीज. तो कितना हो गया that is 200. अगें अगर आप third करते हैं तो देखिए first के लिए आपको 150 करना है, second के लिए आपको 50 करना पड़ेगा और third के लिए भी आपको 50 रुपीज करना ही होंगे. तो ये amount आपका बन जाएगा कितना, it is again 250. आल राइट, so चलिए एक last और ले लेते हैं, suppose आपने मन करा कि मैं इसे 4 meter तक इसकी खुदाई करवाता हूँ, तो देखिए, फिर आप क्या पे करेंगे, 150 for the first meter, second के लिए again 50 रुपीज, third के लिए भी again 50 रुपीज, और उसके फोर्थ के लिए भी 50 रुपीज, so total amount आपको कितना पे करना पड़ेगा, 300 रुपीज, तो आप देख सकते हैं, कि जैसे जैसे amount, distance बढ़ता जाएगा, वैसे वैसे amount भी बढ़ता जा रहा है, तो इस हिसाब से जो हमारे पास observations आ रही हैं, जो arrangement आ रही नंबर की, वो ये है, so these are 150, 200, 250, 300, and so on, alright, so अब आप चेक कर सकते हैं, यहापे, if you find a2 minus a1, तो आपके बाद जो value आएगी, that is 200 minus 150, so this is 50, again, if you find a3 minus a2, then you will get 250 minus of 200, so you will get again 50 rupees, or just a difference is 50, okay, तो यहाँ से आप कह सकते हैं, here, मैं यहाँ side में लिख रहा हूँ, here, a2 minus a1 is equal to a3 minus a2, so, therefore, the given situation is an ap, so अब यहाँ से अपना final answer लिख लेते हैं, therefore, given situation is an ap, all right, thank you